नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सबका मेरे youtube चैनल aao dekho all mix में। मैं shyamkumarkanwer आपका अपना दोस्त, और आज मैं अपने दोस्तों के लिए एक खास जानकारी लेके आया हूं जिसको आप बड़ी आसानी से अपने घर पर ही कर सकते हो। हाँ जी हाँ दोस्तों, मैं जॉइंट पेन्स lakwa vaat बीमारी के बारे में बात कर रहा हूँ। अगर आपके गांव देहात शहर जहाँ भी कोई भी lakwa vaat से पीड़ित जो भी व्यक्ति हो, जॉइंट पेन से, जोड़ों का दर्द से, तकलीफ़ से जो भी व्यक्ति गुजर रहा हो, उसका इलाज आप अपने घर पर ही कर सकते हो बड़ी आसानी से। तो दोस्तों इस विडियो को शुरू से लास्ट तक बने रहिए, इस शुरू से लास्ट तक देखिए। अगर नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और विडियो को like कर दीजिए, हर कोई जान सके इसके लिए एक share ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। तो चलिए मैं आपका समय ना लेते हुए विडियो को स्टार्ट करता हूं और आपको बताता हूं उस घरेलू इलाज पद्धति के बारे में, ताकि आप लोग भी समझ सकें। तो दोस्तों सबसे पहले आप मिट्टी का बर्तन ले आइए। वो कुम्हार लोग जो बनाते हैं मिट्टी का बर्तन काले कलर का, उसको ले आइए मिट्टी के बर्तन को, और उस मिट्टी के बर्तन में चार चीज़ें डालिए, सन बीज और आँख का बीज और उसकी जड़ और कनेर का फल और कनेर की जड़ और धतूरा का फल, ये सब चीज़ें मिला के डाल दीजिए। डालने के बाद उसमें आधे आधे मिट्टी के बर्तन में पानी भर दीजिए। अब पानी भरने के बाद ऊपर वाले भाग को ढक्कन में ढक दीजिए, मिट्टी बर्तन के ढक्कन जो आता है उसमें ढक दीजिए या फिर कोई भी ढक्कन ढक दीजिए ऊपर में। और ढकने के बाद उसके जो दरवाज़ा होता है उसको किनारे किनारे उसको पूरी तरीके से कपड़े में लपेट कर बांध दीजिए। कपड़े में लपेटने के लपेट के बांधने के बाद उसको गर्म आग में, मतलब चूल्हे में जब आग जल जलेगा तब उसमें पकाना है आपको, और गर्म आग में पकाना है, कम से कम आधा एक घंटा पकने दीजिए। अब जब आपको लगे कि ये उफान मारने वाला है आग के वजह से, तब अंदर में भाप बन चुका होगा, लगे आपको कि भाप बन चुका है, तब आपको उसको निकाल लेना है। और निकालने के बाद मरीज को ऐसे किसी खाट में बैठा दें जिसके नीचे हंडी आ जाए आराम आराम से, वैसे किसी खाट के नीचे बैठा दें, खाट के नीचे हंडी को रख दें और खाट के ऊपर में मरीज को बैठा दें। अब मरीज को बैठाने के बाद किसी कंबल से या फिर किसी शॉल से उसको ढक दें, पूरी तरीके से ढक दें। और नीचे खाट का जो बैठा रहेगा उसके में छिद्र होना चाहिए, छेद रहेगा तभी नीचे से आप जब उसको हंडी को खोलोगे तो उसका भाप जो है मरीज में सीधा जाएगा, मरीज के सारे अंगों को स्पर्श करेगा उसका भाप, और जहाँ जहाँ भी पीड़ित स्थान रहेगा वहाँ वहाँ पसीना आ जाएगा और पसीना भाप चला जाएगा और उसके शरीर में असर करने लगेगा, गर्माहट पैदा करेगा, गर्मी पैदा करेगा। उसकी जो नसें होंगी, जो कमज़ोर नसें होंगी उसको एक्टिव करेगा। एक्टिव करने के बाद उसका जो शरीर में जो इधर उधर।
खून का दो दौड़ दौड़ चलता रहता है, उसको जो क्रिया रहता है उसको बढ़ा देगा और वो आराम से हल्का महसूस करने लगेगा। ऐसी ही प्रक्रिया आप लोगों को दिन में दो बार और कम से कम ये पंद्रह से महीना दिन तक लगातार करना पड़ेगा। ये lakwa vaat बीमारी जो है आसानी से ठीक नहीं होता है। अगर इसको सफल इलाज करना है तो आपको पंद्रह से महीना दिन इसको लगातार कंटिन्यू एक दिन में दो बार, दिन में मतलब दो बार सुबह कर लो और शाम को कर लो। इस तरह से एक महीना तक कर लोगे तो आप किसी भी लकवा बीमारी, बात बीमारी, किसी भी नसों की प्रॉब्लम होगी वो आसानी से ठीक हो जाएगी। इसके साथ साथ दोस्तों, अगर मरीज को खा, खाट में बैठाते हो उस समय मैंने एक वीडियो बनाया था इसको मालिश करने, इस बीमारी में मालिश करने वाली तेल का। उस तेल को आप लगा के इस तरह से प्रयोग करोगे, इस तरह से भाप दोगे नीचे से तो बहुत जल्दी काम करेगा। आपको महीना दिन भी करना नहीं पड़ेगा, पंद्रह दिन में ही ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले आप उस तेल को शरीर में लगा लीजिए। अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो के नीचे उसका लिंक मैंने दे दिया है, उसमें जाकर आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं कि जोड़ों के दर्द के लिए किस प्रकार से तेल बनाया जाता है और किस प्रकार से लगाया जाता है। तो उसको वीडियो को देख लीजिए और उस तेल को इस्तेमाल करके आप इसी पद्धति से बात बीमारी का इलाज कीजिए। हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, इससे आप किसी भी प्रकार की बात बीमारी का सफल इलाज कर पाओगे और आसानी से मरीज को बचा पाओगे। तो मुझे उम्मीद है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिए और बाद में उसके बगल में घंटी का निशान आता है उसको भी प्रेस कर दीजिए। इससे हम जब भी ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको उसका सूचना तुरंत मिल जाएगा और आप देख पाओगे सबसे पहले हमारे वीडियो को। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।